हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SK online centre में। आज हम बात करेंगे Staff Selection Commission यानी SSC GD, जिसका करेक्शन का डेट आ चुका है चार एक दो हज़ार चौबीस से छः एक दो हज़ार चौबीस तक। फॉर्म में जितने भी करेक्शन है आप कर सकते हैं। तो कैसे करेक्शन करेंगे, क्या क्या करेक्शन कर सकते हैं, सब कुछ हम जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये इसका मेन साइट है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से इसके मेन साइट पे चले आएंगे। आने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देता है। इसमें आप अपना registration number, password, captcha code fill करेंगे, यहाँ से लॉगिन करेंगे। ठीक है, बहुत सारे बच्चों को पासवर्ड भूल जाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, फॉरगेट पासवर्ड पे जाइए। यहाँ पे यहाँ पर स्टेट चूज करिए, किस स्टेट से आपने इस फॉर्म को अप्लाई किया हुआ है। ठीक है, जिस भी स्टेट से आपने फॉर्म को अप्लाई किया वहाँ पर उस स्टेट को चूज करिए। ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर जो आपने रजिस्ट्रेशन करते या फॉर्म में दिया हुआ है, इन दोनों में से कोई एक दीजिए। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करिए। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी पे ओटीपी जाएगा। ओटीपी को वेरीफाई करिए। इसके बाद अपने से पासवर्ड को क्रिएट कर लीजिए। ठीक है, तो हम अपना पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करके लॉगिन करते हैं। जैसा ही आप लॉगिन करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, जिसमें आपका पूरा विवरण दिखाई देगा। अगर आप रजिस्ट्रेशन में मॉडिफाई करना चाहते हैं तो मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसा ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा। आप देख पा रहे हैं आपका फॉर्म ओपन हो चुका है। आपका पूरा डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है, बेसिक डिटेल। अगर एडिट करना चाहते हैं तो इस वाले सेक्शन पर क्लिक करिए, एडिट वाले सेक्शन पे। ठीक है, तो इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे हम, एडिट वाले सेक्शन पे। इसके बाद मैं अपना पूरा एडिट कर लूँगा। इसके बाद नीचे आएंगे हम। नीचे आने के बाद पूरा डिटेल आपको दिखाई देगा, कितना आपने कब फिल किया है, कैसे फिल किया, सब कुछ दिखाई देगा। इसके बाद एडिट करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ से हम। इसके बाद आप जैसे ही आगे बढ़ेंगे, आपको यहाँ से अपना एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल यानी आपका पता चेंज करने का ऑप्शन आएगा, जिसमें आप अपना जाति के बाद अपना आइडेंटिफिकेशन मार्क, इसके बाद अपना पूरा विवरण, इसके बाद आप अपना जहाँ का भी एड्रेस आपने फिल किया सब कुछ यहाँ पर दिखाई देगा, वो यहाँ से एडिट कर सकते हैं। तो इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद एडिट कर सकते हैं। चलिए इसको भी एडिट कर लेते हैं। एडिट करने के बाद नीचे आएंगे हम, तो हमने अच्छे से पूरी तरीके से इसको एडिट कर लिया है। एडिट करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसा ही हम आगे बढ़ेंगे, आपको यहाँ से I agree पर क्लिक करेंगे। इसके बाद प्रीव्यू चेक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वरना फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे। ठीक है, जैसा ही फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी फिल करिए, कैप्चर कोड को फिल करिए। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसा ही सबमिट पर क्लिक करेंगे, you have successfully updated your registration number. इसके बाद क्लोज करेंगे इसको। ये तो हमारा हुआ आप रजिस्ट्रेशन को कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं या एडिट कर सकते हैं। इसके बाद आएंगे हम अपना फॉर्म में कि फॉर्म में आप क्या क्या एडिट कर सकते हैं। तो फॉर्म में एडिट करने के लिए आपको जाना है री अप्लाई, इस पर क्लिक करेंगे हम। क्लिक करने के बाद आपका पूरा डिटेल यहाँ से दिखाई देगा। इसके बाद इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद री अप्लाई वाले सेक्शन, इस पर हम क्लिक करेंगे। ठीक है, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ से एक पॉपअप आएगा जिसमें आपको लिखा होगा This is first attempt of modify the application एक करेक्शन चार्ज दो सौ रुपया। अगर पहली बार इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो दो सौ रुपया आपका पेमेंट कटेगा। अगर सेकेंड टाइम करेंगे तो आपको पाँच सौ रुपया कटेगा, ठीक है। मैं शुरू में ही आपको बता दूं, अगर आपको एडिट करना है तो यस करिए, अगर नहीं करना है तो सीधे नो करिए। मुझे फॉर्म में एडिट करना है, कुछ गलत हो गया है तो यस करेंगे। इसके बाद आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा और जहाँ जहाँ भी आपने एडिट करना है आप पूरी अच्छे तरीके से एडिट कर सकते हैं। फोटो, सिग्नेचर और आपका पोस्ट कैसे भरा है वो आप यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। तो उसमें जो कि रिकरेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अपने फॉर्म को ओपन कर लेते हैं।
इसके बाद आपको पूरी डिटेल यहाँ से दिखाई दी, आप देख पा रहे हैं, आपका नाम दिखाई देगा। नीचे आएंगे हम, नीचे आने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा जो अपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त दिया था। इसके बाद नीचे आएंगे हम, नीचे आएंगे तो यहाँ से पूछा जाएगा कि आप एक सर्विसमैन है, अगर है तो यस करिए और नो करिए, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। ये आपको आयु में छूट चाहिए, अगर चाहिए तो यस करिए। यस करेंगे तो आपको यहाँ से ओबीसी का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे जो भी आपका दिखाई देगा, अगर आप ओबीसी है तो ओबीसी चूज करिए, अगर आयु में छूट नहीं चाहिए तो सीधे आपको नो करिए, ठीक है। इसके बाद क्या आपने एनसीसी किया है, अगर किया है तो इसको यस करिए। इसके बाद एनसीसी में आपका कौन सा सर्टिफिकेट है, एबीसी जो भी आपका रहा है यहाँ से चूज कर सकते हैं। प्रेफरेंस ऑफ एग्जाम सेंटर आप कहाँ देना चाहते हैं, जहाँ भी आप देना चाहते हैं दे सकते हैं। इसमें बनारस चूज कर लेता हूँ, तो यहाँ से जो कि लखनऊ यहाँ से दे देता हूँ या प्रयागराज यहाँ से दे देता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ से जो कि पटना दे देता हूँ, यानी तीन सेंटर आपको चूज करने का ऑप्शन दिखाई देंगे। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, मीडियम और कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन किस लैंग्वेज में देना चाहते हैं, हिंदी, इंग्लिश, असमिया, बंगाली, जिस भी लैंग्वेज में आप देना चाहते हैं उसको यहाँ से चूज कर सकते हैं। लैंग्वेज को कंफर्म करेंगे। इसके बाद आपका डोमिसाइल कहाँ का है, किस स्टेट का है, इसमें उत्तर प्रदेश का है तो उत्तर प्रदेश यहाँ चूज करेंगे। उसके बाद स्टेट को के बाद स्टेट को कंफर्म करेंगे। डिस्ट्रिक्ट ऑफ डोमिसाइल यानी किस डिस्ट्रिक्ट में आपका डोमिसाइल है, जैसे मैंने बलिया का है, इसको कंफर्म करेंगे यहाँ से। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर इंग्लिश में लिखा है, मैं आपको हिंदी में पढ़ के बता देता हूँ। यहाँ पर इन्होंने पूछा हुआ है क्या आप अपने मूल राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से दूसरे राज्य केंद्र शासित प्रदेश में चले गए हैं, अगर ऐसा कुछ है तो यस करिए और नो करिए, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। नीचे आएंगे तो प्रेफरेंस ऑफ पोस्ट, किस प्रेफरेंस को सबसे पहले आप देना चाहते हैं, यहाँ पर पोस्ट का डिटेल दिया हुआ है, आप देख पा रहे हैं। जैसे आप कौन सा पोस्ट सबसे पहले लेना चाहते हैं, C I S F, C R P F, S S B, I T B P, Assam rifle, जो भी आप लेना चाहते हो यहाँ से चूज कर सकते हैं। जैसे मुझे सी I S F पहले चाहिए, इसके बाद यहाँ पर बी ऑप्शन यहाँ पर देंगे, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो बी एस एफ चाहिए, बी एस एफ को यहाँ से ए करेंगे, ठीक है। इसी प्रकार आप जो है सातों प्रेफरेंस को आप अपने हिसाब से फिल करेंगे। जो प्रेफरेंस आपने इसमें फिल किया है वही प्रेफरेंस आपको यहाँ से फिल करना है। इसके बाद हम नीचे आएंगे तो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपके पास क्या है, जो भी आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है आप यहाँ से दे सकते हैं। अगर आपने इंटरमीडिएट किया है तो इंटरमीडिएट चूज करिए, अगर आपने बीए किया है तो बीए चूज कर सकते हैं। जैसे मेरा इंटरमीडिएट है तो इंटरमीडिएट चूज करेंगे। बाद आगे बढ़ेंगे तो टेंथ स्टैंडर्ड या उसके समक्ष जो भी डिग्री है यहाँ से चूज कर सकते हैं। जैसे मैंने टेंथ है तो टेंथ चूज करेंगे।
उसके बाद स्टेटस, स्टेटस पास है या पेयरिंग है, पास यहाँ से देंगे, ठीक है। इसके बाद आपने किस तरह में पास किया वो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर से ले लेगा, किस स्टेट से पास किया वो यहाँ से ले लेगा, किस बोर्ड या यूनिवर्सिटी से पास किया वो यहाँ से ले लेगा। इसके बाद आपका रोल नंबर दिखाई देगा। इसके बाद परसेंटेज यहाँ से देंगे। इसके बाद अगर आपका C G P S C B S E board से है तो इसको यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर पूछा है के द्वारा जो भी डिटेल दिया गया है वो सही है, तो हाँ मेरे द्वारा जो भी डिटेल दिया गया है या फिल किया गया है वो सब कुछ सही है, इसको यस करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे हम तो आपका एड्रेस दिखाई देगा। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो फोटो एंड सिग्नेचर का ऑप्शन दिखाई देगा। आप यहाँ से चूज फाइल पे जाके जहाँ भी आपने फोटो रखा है उस पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अपलोड करेंगे। फोटो में आपको एक बात ध्यान रखनी है कि डेट ऑफ फोटो होना जरूरी है, ठीक है, यानी तीन महीने से पहले का होना चाहिए, उस पर डेट ऑफ फोटो लिखा होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर अपना सिग्नेचर अपलोड करेंगे। इसके बाद इसको यस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे तो I agree पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है कि आप कैप्चर कोड को फिल करेंगे। इसके बाद प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे ही आप प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे आपका फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड हो जाएगा। इसके बाद आपका जो कि प्रीव्यू चेक करने का ऑप्शन खुल जाएगा। तो आप प्रीव्यू को अच्छे से मिला लेंगे कि मेरे द्वारा जो भी डिटेल फिल किया गया वो सही है। आप देख पा रहे फोटो पे मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, यहाँ पर डेटा फोटो किस तरह पर लगाएंगे। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर डेटा फोटो मैंने टाइप किया हुआ है। इसके बाद सिग्नेचर को अपलोड करेंगे। इसके बाद अगर कुछ लगता है कि आपको गलत हो गया है, एडिट या मॉडिफाई कर सकते हैं, वरना सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, अगर आप फीमेल कैटेगरी के फीमेल कैटेगरी के होंगे तो सीधे सीधे आपका प्रिंट आउट निकल जाएगा। अगर मेल कैटेगरी के होंगे, ओबीसी होंगे, तो आपका यहाँ से पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है।
जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे आपका पेमेंट का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो रिकरेक्शन करने के बाद आप इसको पेमेंट करिएगा। पहली बार अगर आप एडिट करते हैं तो दो सौ रुपया पेमेंट कटेगा और सेकेंड बार करेंगे तो पाँच सौ रुपया कटेगा, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से एडिट करके पेमेंट कर लीजिएगा। पेमेंट करने के बाद फाइनल प्रिंट आउट आप यहाँ से निकाल सकते हैं। अगर आपका पेमेंट में कोई प्रॉब्लम होता है तो डबल वेरिफिकेशन पेमेंट इस पर क्लिक करके पेमेंट को जो है कि सक्सेसफुली अपडेट करा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो भी है आप स्टेटस चेक कर सकते हैं, एप्लीकेशन स्टेटस, पेमेंट स्टेटस। इसके बाद आपका पेमेंट हुआ है या नहीं हुआ यहाँ से चेक कर सकते हैं। फाइनल प्रिंट आउट निकालना चाहते हैं तो इस वाले सेक्शन पर क्लिक करके फाइनल प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बता दूं चार एक दो हज़ार चौबीस से छः एक दो हज़ार चौबीस तक आप इस फॉर्म को जो कि एडिट कर सकते हैं। तो जिन भी बच्चों का करेक्शन हुआ है या करेक्शन करने वाले हैं तो इन्हीं के बीच में आप अपना करेक्शन कर लीजिए। इसके बाद ये जो कि डेट खत्म हो जाएगा। तो आपने देखा किस तरह से हमने Staff Selection Commission यानी SSC GD में रीअप्लाई या करेक्शन किया, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको प्रोवाइड की। तो आशा है ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, तो Like करिए, कमेंट करिए और ऐसा ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद दोस्तों।